हेलो एवरीवन, स्वागत है अपनों का हमारे यूट्यूब चनल ग्लैंस अकेडमी पर दोस्तों जैसा कि आप लोगों ने थमनेल में देखा है कि 750 प्लस MCQs की सिरीज हम लोग करेंट अफेर्स पे आधारित करा रहे हैं जो UPPCS Prelims 2023 के लिए बेहद ही महत्पून है जिसमें घटना सार वार्सिकी 2023, घटना चकर ई दिर्श्री वार्सिकी 2023 और प्रत्योगिता धरपण जो मन्तली मैगजीन साती है उन सभी बेस्ट मैगजीन के जो एकी कुछ important प्रस्णों को कभर किया गया है तो यह साड़े 700 प्लस मत समझे इसमें जो ब्याख्या और स्टेट्मेंट और जो option दिये गए उनके according लगभग 1000 प्लस MCQs बन जाएंगे तो अगर आप लोग PCS को तैयारी कर रहे हैं और current affairs की आपको जो समस्या आ रही है कि कैसे solve करें तो इस 5 class को देख लिजेगा और आप लोग रिवीजन भी आसानी से कर ले तो ध्यान दीजेगा यह बेहती मातपूर्ण सीरीज है और आप लोग इसे miss मत करिएगा अगर इसकी PDF चाहते हैं तो टेलिग्राम चैनल को जोईन कर लिजे घटना सार वारसी की और घटना चकर इद रिष्टी की current affairs की classes भी कराई गई हैं तो आप लोग सभी कुछ आप access कर सकते हैं और अभी भी 15 दिन में बहुत कुछ आप कर सकते हैं दो से तीन चीजों को आप कर लिजे आपका selection इस बार prelims में जरूर होगा और यहां से मैं कहा सकता हूं कि 25 से 26 questions जरूर आपके फसेंगे तो ये series बिल्कुल मत मिस करना current affairs की जो 700 questions की है ऐसी series आपको YouTube पे कहीं नहीं मिलेगी केवल एक ही platform में वो है Glance Academy जो आप सभी के लिए प्रतिबद्ध है डेडिकेटेड है आप लोग की मंजिल में एक सहयोग की रूप में तो चलिए सुरू करते हैं आज question number 201 से question number 201 है जन विश्वास विदेख 2022 22 दिसंबर 2022 को लोकसभाम पेस किया गया इस विदेख के बारे में निमलिखित में से कौन सा कथन सत्य है तो कारोबारी सुगमता बढ़ाने के उद्धेश से 42 अधिनियमों के 183 प्रावधानों को संसोधित करके लगु अपरादों में सजा के प्रावधान को समाप्त करना है तो यही इसकी बात सही है क्योंकि यह कारोबारी सुगमता से संबंदित है और इसमें 42 अधिनियमों को समाप्त किया जाएगा अगला प्रशने 202 अंतराश्टी समिलनों के युग में पर विचार करना है कौप 19 of cities 14-15 जो 14-25 नॉबर 22 में आई जित हुआ वहीं COP 27 जो की UNFCCC का 6-18 नॉबर 22 कुवा मिसर के कहां पे सर्म अल सेक सहर में तो कौन सा कथन सही हो जाएगा तो दोनों ही स्टेटमेंट यहाँ पर आपके सही है अगला पूछा यह रहा है 203 Global of Shore Wind Alliance यानि कि जिसको हम गोवा भी कह सकते कि पहल किसके द्वारा सुरू की गई है या अंतराश्टी नवी करणी उर्जा एजन्सी के द्वारा सुरू की गई है या फिर हम आगे देख लेते हैं डेनमार्क सरकार के द्वारा सुरू की गई है या फिर वैस्विक पवान ऊर्जा परिशथ या संयुक तराश्ट परियावरन परिशथ तो यë जो गवा जो की योजना है इसको जो सुरू किया गया है दोस्तों, वो किया गया है एक दो तीन इसमें संयुक्तराष्ट परियावण कारेकरम को छोड़ दिया जाए तो बाकी तीनों ही संस्था हैं इसमें सामिल है अगला प्रशन है आपका 204 रेपो दर में विगत महिनों में लगातार वृद्धी से बैंकों ने अपने रेणों और जमाओं पर ब्याजदरों में वृद्धी की सरकार ने अपनी लगू बचत योजनाओं पर भी ब्याज वृद्धी एक जनवरी 2023 से किये तो राश्टी बचत पत्र जिसको हम NSC कहते हैं National Saving जो Certified होते है Certificate पर सलाना ब्याजदर कितनी की गई है अब कितनी की गई है तो 7% कर दी गई है 7% अगला प्रशने 205 विस्व बैंक द्वारा दिसंबर 2022 में जारी एक रिपोर्ट के संदर में निमलिखित में से कौन सा कथन सही है वर्तमान में विस्व के 73.3 करोन लोगों के पास बिजली नहीं होगी और 2030 तक विस्व के 67 करोन लोग बिना बिजली के रह रहे होंगे तो द द्वारा तैयार की कि सामाजिक प्रगति सूचकांग 2022 को जारी किया और निमलिखित में से कौन सा जनपत पहले अस्थान पे दा तो यह राज्य और जनपत दोनों के लिए जारी की जाती है तो यहां जनपत पूछा जा रहा है क्या बैंगलूर या सिमला या फिर और देख भी नहीं पता रहते हैं तो आप लोग एक लिस्ट बनाईएगा और जो सेवन सिस्टर्स आठ जो स्टेट साते हैं एट सिस्टर्स सिक्केम, अनुणाचा प्रदेश, मेगालाय, मिजोरम, तिरपूरा, असम, नागालेंड, मडीपूर इन सभी के राजजिपाली की लिस्ट बना लो, मुख्यमंत्री की लिस्ट बना लो, अध्यक्ष की लिस्ट बना लो, उसकी राजधानी की लिस्ट बना लो, ये इंपॉर्टेंट कर लीजे काम, नहीं तो एक प्रश्नियां से आपका गलत हो सकता है अगले प्रश्न की लिए चलते हैं, सितंबर 2022 में निमलिखित में से किस राजजिया संगसासित छेतर को देश का पहला स्वक्ष सुजल प्रतेश घोसित किया गया, तो B-Option हो जाएगा Union Territory या राजजिया, दोनों ही अगर पूछता है, राजज भी या Union Territory, तो इसमें B अगला प्रश्न है, जल जीवन मेशन के अंतरगत निमलिखित में से किस राजजिक के प्रतेग घर में स्वक्ष पेजल की आपूर्ती नलों त्वारा होती है, तो गोवा, तेलंगाना, गुजरात, हरियाना, तो आप यहाँ पर देखेंगे कि एक और चार यहाँ पर सही है एक और चार, यानि कि गोवा और हरियाना ही है, हलांकि जो एकि अब तो और भी आने लगे हैं, लेकिन अभी तक केवल रिकॉर्ड में, आन रिकॉर्ड जो एकि यही है कोशन नमबर 2-9 है केवल विवाहित महिलाओं द्वारा संचालित इमा की जो इमा कीथल बाजार कहां पर इस्थित है तो ये आपका कहां पर हो जाएगा इमफाल मडीपूर में, कहाँ पर है इमफाल मडीपूर और ये कल की क्लास में हमने डीटेल पर इसमें एक प्रशन भी किया है अगला प्रशन है, इंडियन प्रीमियर लीग की लगू निलामी में निमलिखित में से किस क्रिकेटर को सरवाधिक बोली लगा कर खईदा गया तो जो IPL की इस बार जो लीग हुई थी, उसमें सबसे महगा खिलाडी कौन भी का है तो इंगलाइन के हरफन मौला क्रिकेटर सैम कुरन साहब क्योंकि इन्होंने T20 में जो पिछली बार T20 हुआ 2022 बहुत अच्छा प्रदर्शन किया इसलिए ये सबसे महगे खिलाडी के रूप में भी के अगला निमलिखित में से किस निकाय दोरा नमामी गंगे स्वक्ष गंगा पहलेतू राश्टी मिसन को विस्व के सीर से 10 उधार फ्लैक्सिप कारेकरमों में सामिल किया गया तो सयुक राश्ट संग के दोरा इसे सामिल किया गया देखे PCS में ऐसे वन लाइनर प्रशन भी पूछे जाते और ऐसे स्टेट्मेंट वाले भी प्रशन पूछे जाते तो कितने यूग में सही सुमेलित है तो कितने यूग में सही सुमेलित है गुजरात में दिसंब्र 2012 में 2022 में हुए राज्य विधानसभा चिनाव में रिकॉर्ड विधानसभा सीटे 157 पर जीत हासिल करने के बाद भारती जनता पार्टी ने गुजरात राज में लगातर 29 वर्सों तक सासन करने का रिकॉर्ड बनाया है आजादी के बाद से अब तक भारत में किसी राजनितिक दन ने किसी राज में सरवाधिक अवधी तक ये सासन किया है तो अब ये पूछाय रहा है कि किस राजनितिक दनने की आजादी के बात से ऐसा है तो ये हो जाएगा पश्चिम मंगाल में CPM के दोरा इससे भी अधिक लगवग 37 वर्ज तक सासन किया गया है अगला प्रशने किस मंत्राले दोरा प्रधान मंत्री कौसल के कारेकरम को प्रधान मंत्री विरासा समवर्धन योजना के रूप में कनवर्ट किया गया है तो इसका हो जाएगा अलपसंक्षक मंत्राले ने इसका नाम बदल दिया है अगला प्रशने 215 विस्व आसमानता रिपोर्ट 2022 के निमलिखित में से कौन सा कथन सही है इसे Oxfam द्वारा जारी कियाता है रिपोर्ट के अनुसार भारत में सीर्स 1% आबादी को राजटी आये का 50% से अधिक प्राप्त है तो इसमें पूछा जारा कौन सा सही है तो ना तो एक सही है और ना ही दूसरा सही है क्योंकि जो सीर्स 1% आबादी है उसको 50% नहीं बलकि उससे ज्यादा प्राप्त है आगे चलते हैं World Population Prospect 2022 नामक रिपोर्ट के संदर में निमलिखित कत्नों पर विचार करते हैं यह रिपोर्ट Population Action International नामक संस्था द्वारा जारी की जाती है इस रिपोर्ट के अनुसर 15 नॉबंबर 2022 को दुनिया की अबादी 8 अरब तक पहुँच चुकी है उसको पार कर गई तो यहां पर आप देखोगे कि दूसरा statement तो सही है लेकिन पहला गलत है क्योंकि यह जो रिपोर्ट है यह डब उसके UNO के द्वारा जारी की जाती है किसके द्वारा जारी की जाती है UNO के द्वारा अगला प्रशन है यहां पर 270 है और यहां पर कुछ पुस्तके लिख हुई है और उनके सामने उनके लेखक लिख हुई है तो इसका मिलान करना है क्या करना है इसका मिलान करना है तो चलिए सुरू करते हैं हम लोग दा लाइट वी केरी अंबेड कर अलाइफ तो आएए इसको जो है कि हम लोग कूट के माध्यम से समझते हैं तो इसका उत्तर आप देख लिजे अंबेड कर अलाइफ ससी धरूर जी की है और दा सेवन मून्स अफ माली अलमिडा सेहान करूना तिलक की है जिसके लिए ने 2022 का बुकर पुरसकार भी दिया गया और अंबेड कर अंबेड कर अंबोधी रिफॉर्म्स आइडिया ये इलाइया राजा की है आगे देख लेते हैं इसके बारे में हम 218 प्रशन अकला है बायो एसिया 2023 के निमलिखित कत्रों पर विचार कीजिए और असत्य कत्रों यहां पर ध्यान दीजिएगा कि असत्य पूछा जा रहा है या सत्य ऐसा प्रशन अक्सर आता है प्रशन और गलत हो जाता है हमसे इसका आयोजन फरवरी 2023 में हैदराबाद में किया गया यह मध्य एसिया का सबसे बड़ा जैविक प्रद्वी की एक जीव विज्ञान मत्च है जो की मध्य एसिया के देशों का और इसका मुख्य विसे था एडवांसिंग फॉर वन सेपिंग दा नेक्स्ट जेनरेशन यूमन एस्ट हेल्थ केर तो डी ओफ्सन हो जागा कि इसका यह बायो एसिया का 25 संस्क्रण नहीं था ये अगला प्रशन दो सब उननीस COP 15 2022 के बारे में निमलिखित कत्रों पर विचार कीज़े इसका आयोजन A.B. जान सहर में किया गया COP 15 की थीम Land Life Legacy from Scarcity to Prosperity था और COP 14 की मेजबानी भारत ने की थी तो इसका हो जाएगा उपरयुक्ट सभी यानि कि तीनों ही स्टेट्मेंट यहां पर सही है वन टू त्री तीनों सही है अगला परशने 220 निमलिखित में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है काजिन्द भारत और कजाकिस्तान के बीच में होता है हरिमाउ सक्ती अभ्यास भारत और मलेसिया के बीच में होता है और आगे देखते हैं संगम अभ्यास भारत और फ्रांस के बीच होता है और उदार सक्ती भारत और मलेसिया के बीच में होता है तो इसका सीव अलस ही हो जाएगा कि संगम अभ्यास भारत और फ्रांस के बीच में नहीं होता है यहाँ पर क्या पूछा जा रहा है आपसे नहीं पूछा जा रहा है न पहला 24-7 सौरूर्जा से संचालित गाउं वारणसी SEO की सांस्किर्टों का पारेटन राजधानी बनी है कोजी कोड जो केरल का यहां HDFC बैंक ने अपली पहली महिला साखा का संचालन किया जिसमें सभी महिलाएं कारिक करती है और दासपारा जो कितिरुपुरा का एक गाउं है भारत का पहला बायो विलेज घोसित किया गया है तो यह हो गया 221 का 222 को देखते हैं 17 प्रवासी भारती दिवस सम्मिलन के मुख्य अतीथी कौन होगा जो वर्थ 2023 में आयजित किया गया तो गयाना के राश्टपती इर्फान अली डॉक्टर इर्फान अली और यह कहां पर आयजित हो रहा है तो यह कहां पर आयजित हो रहा है मद्व प्रदेश के इंदोर में अगला प्रशने आपे 223 HDI के सम्मन में निमलिखित कत्रों पर विचार कीजिए मानो विकास सूजकांग 2021 में 191 देशों और छेत्रों में भारत 132 अस्ठान पर है कहने मतलब मानौ विकास सूजकांग में जो 191 देशों के लिस्ट जारूँ इसमें भारत 132 नंबर पर है और HDI रिपोर्ट 2022 में 189 देशों में से भारत आपके 131 अस्थान पर है तो पूछा जारा कौन सा सही है तो आप देखेंगे कि दोनों ही सही नहीं है क्या हो जाएगा? दोनों ही सही नहीं है क्यों हो ऐसा? क्योंकि 132 नंबर पे 2022 में है और जब कि 2021 में 131 नंबर पर था आगे देखते हैं केंदरी चिडियाघर प्रादी करण की हालिया रैंकिंग में कौन से भारती प्राडी उद्यान सीर्स पर रहा है तो पदमजा, नाइडू, हिमालियन, जिलोजिकर पार्ग जो दरजिलिंग वेस्ट बेंगॉल में इसको जो एक ये दरजा दिया गया है जो भारती प्राडी उद्यान सीर्स पर है अगला प्रशन है, आदी सौरे पर्व पराकरम का निमलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है तो यहां सही नहीं पूछ रहा है, यह 23 जनवरी से 24 जनवरी 2023 को जवालन नहरू स्टेडियम न्यू दिल्ली में आउजित किया गया इसका आयोजन जनवरी मामलों के मंत्राले द्वरा किया गया इस समारों के अंतरगत रोमांचक सौरे परदरसनों के सासा जनवरी निर्त्यों के बहरूप दर्सक के माद्यम से उत्सहा उड़जा का परदरसन किया गया समारों में सैने टैटू में ससस्त्र बलों की सक्ती का प्रदर्शन किया गया तो आपका 2225 का हो जाएगा B क्योंकि इसको जंजाती मामलों के मंत्रालें द्वरा आयोजित नहीं किया गया अगला प्रशन है किस देश का लक्ष 2050 तक सुद्ध सूने उस सर्जन के लक्ष पर आगे बढ़ना है जर्मनी यूरोपी संग आगे देखते हैं जर्मनी हो गया यूरोपी संग हो गया भारत हो गया चीन हो गया जिसका सही उत्तर हो जाएगा डी ओप्सन सॉरी बी ओप्सन हो जाएगा यूरोपी यूनियन यहां पर आप देख सकते हैं 226 का हो जाएगा बी यूरोपी संग इसको जोए कि 2050 तक जोए कि अपना लक्ष रखा है इसने और जबकि भारत का लक्ष कितना है 2070 तक है आगे देखते हैं 227 क्लाइमिट इक्विटी मॉनिटर जलवायू कारवाई में इक्विटी का आंकलन करने के लिए एक ऑनलाइन डैस्बोर्ट के अनुसार भारत का प्रति ब्यक्ति उत्सरजन कितना है तो 2.4 प्रति ये इसका एक आंकड़ा है ये बैग्यानिक भ लिए वन अर्थ लिविंग सस्टेनेबल इन हार्मोनी विद नेचर तो 228 का हो गया बी ऑफ्षन अगला देखते हैं 229 नंबर प्रश्न निमलिखित में से किस योजना ने भारत में खाद सुरक्षा सुनिशित करने मदद किये प्रधान मंतरी किसान संबान नी थी प्रधा प्रधान मंतरी मुद्रा योजना प्रधान मंतरी स्रम योगी मांधन योजना या प्रधान मंतरी वय बंदना योजना तो इसका जो सही एंसर हो जाएगा ए ऑफ्षन प्रधान मंतरी मुद्रा योजना के तायर सस्ते रिणों पे मतलब आसान सर्तों पिरण प्रवाइट कि कि आजाता है 231 प्रशन को देखते हैं जीवन की गुडवत्ता के पारिस्तित्की तंत्र में सुधार के लिए प्रारम में की गई बहु आयामी पहल में कौन-कौन सी सामिल है तो आप देखेंगे प्रधानमंत्री ग्राम सडक योजना प्रधानमंत्री उजला योजना हर घर से कारेकरम और सवभाग योजना तो इस चारों पांचों ही ऑफशन सही है क्योंकि पांचों ही योजना है इसमें पारिस्तित्की तंत्र में सुधार के लिए इंपॉर्टेंट है अगला है 232 संयूग तराष्ट बहु आयामी गरीबी सूचकान के अनुसार 2005-6 से 2019-21 के बी 233 स्री अन्न के संदर में निमलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है स्री अन्न का उलेख 2023-24 के केंद्री बजट में किया गया है ज्वार, रागी, बाजरा, कुट्टू, रामदाना, कंगनी, कुट्की, कोदो, चीना, सामा इन सभी को स्री अन्न का नाम दिया गया है यह भ गलत है क्योंकि स्री अन्य जो है मोटे अनाच को कहा जाता है और भारत विस्व में स्री अन्य का सबसे बड़ा उत्पादक है यह बात तो बिल्कुल सही है आगे देखते हैं अगला प्रशने 234 दोहजार तेश चौबिस के केंदरी बजट में निमलिखित में से किस फसल की उ इस उपाय अपनाय जाने की बात की गई है तो कपाज के लिए अगला प्रशने यहां पे 235 राश्ट्री डिजिटल पुस्तकाला की स्थापना मुख्य रूप से किस वर्ग के लिए की जा रही है अभी जो प्रशन आप लोग देख रहे हैं 5-6 प्रशन भी लगातार मिलें यह केंदरी बजट जो 2023-2024 का है उसमें से यह प्रशन बनाये गए हैं तो यह पूछा जारा राश्टी डिजिटल पुस्तकाला की स्थापना किस के अनुसार की जाएगी या किस के लिए की जाएगी तो बच्चोर की सोरों के लिए की जाएगी ए ऑफ्शन यहां पर सही है 236 वर्श 2023-2024 के बजट में घोसित PVZT विकास मिसन किस वर्ग के सरवांगिण विकास है तू लक्षित है तो आप देखेंगे समवेदन सील जनजाती समुदा है जो की समवेदन सील जनजाती समुदा है उनको लक्षित किया गया है अगला प्रशने भारत में किस वर्श तक सिकल सेल अनिमिया का उनमूलन करने के लक्षितू 2023-2024 के बजट में सिकल सेल अनिमिया उनमूलन विसन प्रारम करने की घोशना की गई है तो 237 को जाएगा 2047 तक सिकल सेल अनिमिया को समाप्त करने का टार्गेट है अगला प्रशन है यहाँ पर वर्ष 2023 के केंदरी बजट में निमलिखित में से कौन सी योजना प्रारम की गई है जैसे प्रधानमंतरी विश्व कर्मा, कौसल सम्मान, दूसरा है आत्म निर्भर, बागवानी, स्वक्ष पौध कारिक्रम, सिकल सेल, एनीमिया, उन्मूलन मिसल, बच्चों के और किसोरों के लिए रास्टी, डिजिटल, पुस्तिकाल है तो आप देखो के चारो ही योजना है, लॉंच की गई है अब आपसे प्रशने अगर पूछ लिया या, 2023 चौबिस में कौन सी योजना सामिल नहीं है तो आप ये चार योजना अगर याद करके गए और कोई ऐसी योजना जो इसमें नहीं थी वो आपका option answer हो जाएगा बिलकुल, सही आगे देखते हैं, निमलिखित कथरों में से कौन सा कथन सही है तो जलवायू परिवर्तन पर सयूंक तराष्ट फ्रेमवर्ग सम्मिलन कॉप 27 सर्म अल सेख मिस्र में आजित हुआ और कॉप 15 जो की जै विवित्ता का था, ये मॉन्ट्रियल कनाडा में आजित हुआ तो दोनों ही बाते सही हैं, यहाँ पर पूछा जा रहा है, कॉप 27 हाँ, दोनों ही बाते सही हैं यहाँ पर, तो C option इसका सही हो जाएगा क्या हो जाएगा इसका option? C सही है 240 की बात करते हैं, तो कौन सा कथन सत्य है? सयूक तराष्ट महासभा द्वरा मार्च 2021 में अपने 75 सत्र में वर्ष 2023 को अंतराष्टी पोसक अनाज वर्ष गोसित किया गया और जुआर, बाजरा, मंडुआ, रागी, कोटकी, कोदो, आदी को पोसक अनाज यानि की मोटे अनाज के तोर पे जाना जाता है तो B-Option तो सही है, लेकिन 75 सत्र में गोसित नहीं किया गया था, बलकि 77 सत्र में गोसित किया गया था आगे आते हैं, 241 नमबर प्रशन को देखते हैं चुनाव आयोकी स्वायत्ता संवन्धी जो सम्विधान संसोदन नामग विदक 2022 में एक निजी विद्यक संसद में किसके दोरा पेश किया गया था तो इसका सही उत्तर हो जाएगा भी कॉंग्रेसी सांसद एक मनीस तिवारी जी हैं उनके द्वारा इसे पेस किया गया था अगला प्रशने 242 भारत में खाद सुरक्षा के समद में निमलिखित कत्रों पर विचार किये एक जनवरी 2023 से दिसंबर 2023 तक राश्टी खाद सुरक्षा अधिनियम 2013 के लाभारतियों को प्रधान मंतरी गरीब कल्यान अन्य योजना के ताथ निसुल करासन मिलेगा उचितम नियाले ने या विधारित किया है कि भोजन का अधिकार समदान के अनुचेर 21 के ताथ एक मौलिक अधिकार है सितमबर 2012 से संगसा से छेटरो चंडीगड़ पूदुचेरी में खाद सबसीडी की धन्रासी लाभारतियों के खाते में हस्तांतरित की जाती रही है तो 242 का उत्तर हो जाएगा डी यानि की एक दो तीन सभी सही है आपर कौन सा सही है? सभी सही है अगला प्रशन वित्तमंत्री निर्मला सीतारमण के बारे में कौन सा कथन सत्य नहीं है? वे लोकसभा की सदस से हैं तो दोस्तों यही गलत हो गया क्योंकि वो राज्यसभा की सदस है किसकी? राज्यसभा की एक फरवरी 2023 को लगातार पांचवा संगी बजट उन्होंने प्रस्दुत किया? यह भी सही है संगी बजट पेस करने वाली वे स्वतंत्र भारत की दूसरी मेला है तो यह भी सही है और पहली मेला कौन थी? इंद्रा गांधी जी थी इंद्रा गांधी ने भी एक बार बजट पेस किया था जब उन वो 66 से 69 के बीच में थी और अगला संसद में लगातार पांच बार संगी बजट पेस करने वाली छटी वित्त मंत्री है बिल्कुल यह बात सही है आगे देखते है अगला प्रशने 244 तेलगू फिल्म RRR के बारे में कौन सा कथन सही है? तो इस गाने को नाटू नाटू ने Golden Globe Award 2023 में सर्वसेश पुरसकार जीता? यह भी सही है नाटू नाटू गाने ने फिल्म के Critics 24 पुरसकार को जीता? यह भी सही है और RRR को Oscar Award 2023 के लिए विदेसी भासा के समवर्ग में नामित किया गया था तो आप देखोगे यहाँ पे कि क्यों पहला दूसरा सही है? तीसरा गलत है क्योंकि विदेसी भासा मनी जो इसका जो गाना था ना Oscar में वो Original Song के लिए जीता गया था ना कि विदेसी भासा के समवर्ग में तो तीसरा गलत है statement आगे देखते हैं अगला है यहाँ पे लिखा है VSHORADS के बारे में कौन सा कथन सही नहीं है? तो इसकी जो full form है very short range air defense system संचित रूप है इसका DRDO द्वारा विक्सित मानो द्वारा चलाए जाने वाला portable air defense प्रणाली है यह और इसकी तकनीकी रूप से ली गई है 27 सितंबर 2022 को चांदीपुर से इसके दो सफल प्रक्षेपन लिए गए है तो 245 का C वाला गलत है क्योंकि स्वदेशी रूप से विक्सित किया गया है न कि इसकी कोई तकनीक रूप से ली गई है अगला प्रशने MV गंगा विलाज जो कुरूज गया है इसमें बनारस स्यासम के बीच में उसकी बात हो रही है गई कि MB गंगा विलाज के बारे में निमलिखित कतनों पर विचार की लिया MB गंगा विलाज कुरूज अंतारा लगजरी रीवर कुरूज द्वारा 13 जनवरी 2023 को प्रधान मंतरी द्वारा वर्चुल तरीके से इसे वारानसी से डिब्रूगर्ड के लिए रवाना किया गया है तो यह भी बात सही है और यह वारानसी से पटना साहिब गण्ज, कोलकाता, ढाका यानि बांगलादेश गोहाटी होते हुए डिब्रूगर्ड तक की 32 किलोमेटर की अंतर देशी जल्यातरा 50 दिन में पूरी करेगा यह भी सही है तो C ओप्सन हो जाएके तीनों ही सही है अंतराश्टी क्यों? क्योंकि यह बांगलादेश से होते हुए जाएगा अगला है काले मूंगो के बारे में कौन सा कथन सत्य है काले मूंगो को उथले पानी और फिर 28,000 फिट से अधिक गहराई तक बढ़ते हुए पाया जाता है तो यह ओप्सन सही है आगे देखते है 248 की बात करें निमलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है भारती नौसेना ने 23 जनवरी 2023 को मुंबई में नौसेना डौक्याड में आइनस वागीर पंडुबई के नौसेने बेडे में सामिल होई और यह कलवरी स्रेडी की पंडुबई है जो रूस में विक्सित की गई है यह पंडुबई सता रोधी युद कूफिया जानकारी एकतित करने माइनस विछाने तता निगरानी करने में सक्षम है इसका नामकरण वागीर नामक सेंड़ फेस होती है जो मचली होती है उस पर किया गया है जो हिंद मासागर का एक घातक समुदरी सिकारी जीव होता है तो 248 का बी वाला गलत हो जाएगा क्योंकि ये रूस द्वारा विक्सित नहीं की गई बलकि स्वधेसी रूप में विक्सित की गई और इसमें जो सहयोग दिया वो फ्रांस ने दिया है रूस ने नहीं फ्रांस के द्वारा सहयोग किया गया है अगला 249 कुल प्रजनंदर के संदर में निमलिखित कत्रों पर विचार कीजे पिछले 3 दसकों में भारत में कुल प्रजनंदर में गिरावट देखने को मिलिए बिल्कुल सही है मेगाल है, मडीपूर, महराष्ट, मिजोरंग, तो C-Option हो जाएगा महराष्ट के लिए. अगला प्रशने 251, निमलिखित कत्रों पर विचार करें, भारत और इंग्लाइन ने मिलकर 9 जनवरी 2023 को यंग प्रोफेस्नल स्कीम को सुरू किया, इस स्कीम के अनुसार दोनों देसों के 18-30 वर्ष के 3000 डिगरी धारक, नागरिकों को एक दूसरे की देसों में दो वर्ष तक रहने और काम करने की अनुमती दी जाएगी, इस स्कीम की घोशना नॉमबर में बाली में आयोजे G20 सिखर सम्मिलेंड में की गई थी, तीनों ही स्टेटमेंट यहाँ पर सही हो जाएंगे, तो यंग प्रोफेशनल इस्कीम जो एकी सुरू की गई भारत और इंगलेंड के बीच में, अगला प्रशन है, 252, यूगो लोरिस के सम्मद में निमलिखित कत्रों पर विचार करें, फीफा वर्ल्ड कप विजेता ह्यूगो लोरिस ने अंतराश्टी फुटबॉल से सन्यास ले लिया, विफ फ्रांस की इंटर्नेशनल फुटबॉल टीम के कप्तान थे और टीम के लिए गोल कीपर की भूमी का निभाते थे, उनकी कप्तानी में फ्रांस ने 2018 में फीफा वर्ल्ड कप जीता था, तो 252 का ए हो जाएगा कि तीनों ही स्टेट्मेंट यहां पर सही हैं, आगे देखते हैं 253, निमलिखित कत्रों पर विचार करें, प्रधान मंतरी नरेद मोधी की अध्यक्सता में, केंदरी मंतरी मंडल ने राश्टी पेजल, स्वक्षता और गुडवत्ता केंदर, जो का कोलकाता का नाम बदल के, डॉक्टर स्यामपरसाद मुखरजी राश्टी जल, स्वक्षता संस्थान कर दिया है, डॉक्टर स्यामा प्रसाद मुखरजी राष्टी एकी करण और द्योई करण के लिए प्रेणा में अगड़ी एक विद्वान और सिख्छा विद के साथ साथ कलकत्ता विश्विद्याले के सबसे कम आयू के कुलपती थे तो ये भी द्यान देना है कि क्या स्यामा प्रसाद मुखरजी सबसे कम आयू के कुलपती थे तो दोनों ही बाते सही हैं एक और दो दोनों सही है 254 प्रस्न ग्रामीड स्वास्ते सांखे की रिपोर्ट 2021-22 के संख्या में इजाफा हो रहा है तो कौन से विज़ाइग अप्शन की एक और दो दोनों ही सही है 255 देखते है अंतराश्टी सिल्प सिखर सम्मेलन के संबन में कतनों पर विचार किये ओडिसा के जाजपूर में अंतराश्टी सिल्प सिखर सम्मेलन का उधगाटन किया गया या अपनी तरह का पहला सिखर सम्मेलन है जिसमें प्रसिद्ध सिल्प कारों और कला के प्रती उत्साही लोगों का संगम होता है इस सिखर सम्मिलन में सयुंग तराष्ट की चार एजंसियों के साथ युनेस्को की पाँच क्रियेटिव सहरों ने भी भाग लिया तो उप्रयोक्त में से कौन सा कतन सही है तो आप देखो कि तीनों ही स्टेटमेंट यहां पर सही है एक, दो, तीन, तीनों सही है 256 प्रशन देखते हैं आर्थिक सयोग और विकास संग OECD ने हाली में Claire Lombardley को अपने मुख्य अर्षास्त्री के रूप में न्यूक्त किया है OECD की स्थापना 30 सितंबर 1971 को हुई थी और इसका मुख्याला पेरिस यानी फ्रांस में था तो ये भी सही है और पहला दूसरा दोनों सही है अगला प्रशन है ICC ने S.L.A. Gardner को दिसंबर 2022 के लिए महिला Player of the Month के अवार्ड से सम्मानित किया हुए किस टीम से सम्मानित है तो S.L.A. Gardner आपकी Australia टीम के खिलारी है 258 प्रशन है भारती सुपर हिट फिल्म RRR के सुपर हिट गाने ना तू ना तू ने बिरश्ट ओरिजनल गाने के लिए प्रतिष्टित गोल्डन ग्लोब अवार्ड जीता ना तू ना तू गाना काल भैरवा और राहुल सिपली गुन्जन के द्वारा गाया गया और जो इसके डारेक्टर है वो एसस राजा मॉली जी के द्वारा इसको डारेक्ट किया गया था तो तीनों ही कथन से हैं एक दो तीन ये अच्छी मूवी थी काफी अच्छा इसमें सीन मगरा किया गया और PM10 के अधार पर गाजियाबाद भारत का सबसे प्रदूसित सहर था और दिल्ली तीसरा सबसेधिक प्रदूसित सहर था तो PM2.5 पर दिल्ली और PM10 पर जो है की गाजियाबाद सबसेधिक प्रदूसित था तो सी ओप्शन हो जाएगा एक और दो अगला प्रशने भारत सरकार ने एक नई एकिकित खाते सुरक्षा योजना प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्य योजना शुरू किया यह योजना कब शुरू की गई थी तो ये थी एक जनवरी 2023 से 261 प्रशन देखते हैं हेनली के एक पासपोर्ट एर इंडेक्स के समन्द में निमलेखित कतरों पर विचार करें हेनली के एक पासपोर्ट इंडेक्स जारी किया हेनली ने और जिसके अनुसार जापान का पासपोर्ट दुनिया का सबसे सक्तिसाली पासपोर्ट है तो आप को ओगे बिल्कुल सही है, भारत को इस बार 85 इस्थान पराप्त हुआ, जबकि 2022 में इसको 87 इस्थान पराप्त हुआ था, नई रैंकिंग के अनुसर पाकिस्तान का दुनिया का चौथा सबसे खराब पासपोर्ट माना गया, जबकि अफगानिस्तान को अंतिम इस्थ प्रदेश बन गया, जम्मू कस्मीर ने सभी सेवाओं को ऑनलाइन करना सुरू कर दिया और ऑफलाइन सेवाएं पूरी तरह से समाप्त कर दिये, तो C ओप्षन से हो जाएगा दोनों, एक और दो, दोनों सही है, अगला प्रशने, सांती कुमारी को किस राज्य की पहली महि महिला मुख्य सचिव के रूप में नियुक्त किया गया है, तो सांती कुमारी को जो राज्य की पहली महिला मुख्य सचिव के रूप में बात करें, तो तेलंगाना की नियुक्त किया गया, कहां की, तेलंगाना की, अगला प्रशने 264, निमलिखित कथनों पर विचार कीज और लेकिन अब इस योजना को अब संख्यक मामलों ने क्या किया मंत्राले ने बंद कर दिया है अगला प्रशने 265 प्रधान मंतरी मोदी ने रीवर कुरूज एमवी गंगा विलाज को हरी जन्टी दिखा कर रवाना किया है इस कुरूज की यात्रा कि सहर में समाप्त होगी तो समाप्त कहां पे होगी तो आसम के दिब्रूगड में मतलब बोगी विल सहर में समाप्त होगी आईए आगे देखते हैं कोशन नमर 266 कुम देखते हैं चक्रवात एक के बारे में चक्रवात वन नामक सैन्न अभ्यास भारत और मिसर के बीच आयोजित किया गया एगा और चक्रवात एक सेन अभ्यास भारत का पहला सेन अभ्यास होगा जो कि भारत और मिसर के साथ किया जाएगा तो यहाँ पर दोनों ही स्टेटमेंट्स हैं और इसको चक्रवात 1 के रूप में पूछा गया है तो इसका सही जवाब हो जाएगा अभेई में, कहां पे अभेई में, अगला प्रशन 260, ओडिसा राज्यकी किस पहल को UN Habitat World Habitat Awards 2023 से सम्मानित किया गया है, तो आप देखोगे UN Habitat की जो पहल है, वो यानि जगा मिसन, कौन है, जगा मिसन, B option सही हो जाएगा ओडिसा का, अगला है किस देश ने चीन के समर्थन से पोखरा छेतरी अंतराश्टी हवाइडे प्रिया का उधगाटन किया, तो चीन के समर्थन से किस ने सुरू किया, तो नेपाल ने, तो C option यहाँ पर सही हो जाएगा, अगला प्रशन पूछा जा रहा है, भारत का पहला राश्टी मु अगला प्रशन रोलर कोस्टर एन अफेर विद बैंकिंग नामक पुस्तक किस के द्वारा लिखी गई है, तो यह तमाल बंदो पाध्याय के द्वारा लिखी गई है, अगला प्रशन आर्थिक समिक्षा 2022 देश निमलिखित में से किसे अनिवाय रूप से यूरोप में भू पूर राजनेतिक विवाद का पैड़ाम माना गया है, भारती रिजर बैंक द्वारा की गई मौद्रिक सक्ती, चालू खाते में घाटा में वृद्धी होना और भारत के निर्यात की इस्तिर वृद्धी, तो टीनो ही बाते यहाँ पर सही हैं, 272 का A. अगला प्रशनेत दीन दयाल अंतियोदा योजना राश्टी ग्रामीर आजीविका मिसन के प्रमुग घटक कौन से हैं, निर्धन महिलाओं की समाजिक कति सीलता और स्वाप्रबंदित वित्ती रूप से इस्थाई सामुदाइक संस्थानों का सुद्रड़ी करण, वित्ती समावेशन, सब के लिए स्वास्त सब के लिए सिक्षा, इस्थाई आजीविका, सामाजिक समावेशन, सामाजिक विकास का और अभी सरण, तो 273 का हो जाएगा आपका D option होगा, तो आए D option में देखतें क्या है, एक, दो, तीन, चार, चारो ही statement यहाँ पर सही रहेंगे, दिया गया है, तो किसमें सबसेदिक विद्धी की गई है, तो प्रधान मंतरी आवास योजना में, क्योंकि इसका जो target रखा गया है कि 2024 तक सभी को आवास हो जाना चेह, इसलिए इसमें सबसेदिक विद्धी करके इसको जल्दी से जल्दी इस target को פूरा करना है, अगला प् परशने 276 भारस सरकार द्वरा कारोबारी सुगमता को बढ़ावा देने के लिए निमलिखित में से कौन सा निनय लिया गया है तो 49,000 से अधिक अनुपालनाओं को कम करना 3400 से अधिक विदिक उबंदों को अपरात की स्रेडी से अटाजना और जन विश्वास विद्यक संसर में पेस करना तो यहां पर तीनो ही बाते सही हैं एक दो तीनो ही सही हैं आगे देखते हैं 277 भारस सिंगापूर सेना के बीच अगनी योद्धा अभ्यास 30 नॉवंबर 2022 से संपन होगा अगनी योद्धा अगनी योद्धा अभ्यास मेघाला के उम्रोई में आयोजित किया आई जित किया गया था अमरोई में तो आए देख लिख लेते हैं इसका क्या सही होगा तो इसका पहला सही होगा यानि मेघाला में आयजित नहीं किया गया था अगला प्रश्न है 278 आर्जेंटिना ने फ्रांस को हरा कर फीफा फुटवाल विर्ट कॉप 2022 का किताब जीत ल अगला प्रश्ने 279 बैस्विक प्रध्योई की सिखर सम्मेलन 2022 का आयोजन कहां पर किया गया तो नई दिल्ली में हुआ इस रो ने किस प्रक्षेपण यान को ओसियन सेट 3 सहित 9 उपग्रहों को प्रक्षेपित कर उनकी कक्षाओं में सफलता पूर्वक 26 नॉबर 2022 को में से किस देश के द्वारा जीता गया तो भारत ने इस खिताब को जीत लिया है प्रधान मंतरी नरिंद मोदी ने किस अस्थान पर 108 फिट उची कान से प्रतिमा इस टैचू आफ प्रस्पेरिटी का अनावरन किया गया है तो यह हो जाएगा बंगलूरू जो की केमपे गो नुवाक जोकोविच और यह किस देश के खिलाड़ी है तो यह सर्भिया के खिलाड़ी है आगे देखते हैं 284 की अगर हम बात करेंगे तो आएए पढ़ते हैं निमलिखित कतनों पर विचार करें जर्मनी ने तीसरी बार पुरुस होकी विसुकप 2013 का खिताब जीता प्ले अगला प्रशने 285 ग्लोबल हंगर रिपोर्ट जो आई थी विसुभुकमरी सूचकांग 2022 में बैसवी कस्तर पर 121 देशों में से भारत को कौन सी रैंक प्रदान की गई है तो 107 रैंक प्रदान की गई है अगला प्रशने अंतराश्टी क्रिकेट परिसत ने क्रिकेट के छ आगे देखते महिलाओं का अंडर 19 ICC विसुभुकम 2023 का खिता भारत ने किस देश को पराजित कर जीता तो अंडर 19 वी जो भारत ने खिताब जीता है इंगलेंड को पराजित करके जीत लिया है आगे देखते 288 निमलिखित में से किस भारती क्रिकेटर ने एक दिवसी अंत 28 फरवरी 2023 के दूसरे अग्रिम अनुमानों में 2022-23 में इस्थिर मूलियों पर भारत के GDP में व्रिद्धी कितने प्रतिशत देखी गई है तो ये जब आप इसका उत्तर देखेंगे तो क्या हो जाएगा इसका उत्तर? C option होगा 7% आगे देखते हैं केन सरकार का नया बाइब्रेंट विलेज कारिकरम मुख्यता किस से सम्बन देखते हैं तो उत्तरी सीमा के निकटवर्ती गाउं का विकास करना जिसमें इसकी सुरुवात अरुनाचर प्रदेश के कीविथु से सुरू की गई है और आगे देखते हैं नई दिल्ली में प्रगती मैदान में फरवरी 2023 में आयोजित विसाल कारिकरम अमरित पैक से किस से सम्बन देखते हैं तो A option है निवेशक सम्मिलन से या B option डाक टिकट प्रदरसनी अंतरिक्ष कारिकरम से सम्मिलन या आयूस ओसधी से सम्मिनार तो B option ह सम्मिलन तीमों डाक टिकट प्रदर्शनी से सम्मन देख था अगला परशनी भारती और क्रिकेट कि इतिहास में इंडियन प्रीमियर लीग की अपार सफलता में महिलाओं की क्रिक्ट लीग किस नाम से प्रार्म की गयी है तो यह हो जाएग आपकी C option Women's Premier League किस नाम से Women's Premier League अ आप जो है कि IPL जैसे पुरसों का होता है वैसे अब महिलाओं की भी एक IPL सिरीज हुआ करेगी अगला प्रशने 293 हाली में प्रारम की गई विमेंस प्रीमियर लीग में उत्तरी फ्रेंचाइजी टीमों की निमलिखित में से कौन सा यूग में सही सुमेलित है तो आप देखेंगे अदानी स्पोर्ट्स लाइन अहमदावाद फ्रेंचाइजी है यह भी सही इनडिया विंस स्पोर्ट्स मुंबई फ्रेंचाइजी सही है तो डी-जियंग जाएगा 1-2-3-4-5 सभी स्टेटमेट सही है अगला प्रशने 294 पद्म पुरसकारों के समदर में निमलेखित में से कौन सा सकतन सही है पद्म पुरसकार चैन समीती का अध्यक्ष भारत सरकार का ग्रीज सचिव होता है भारत के राश्टपती किसी को दिये गए पद्म पुरसकार को अमान या निरस्त भी कर सकते है तो किवल दूसरा तो सही है, लेकिन पहला गलत है, क्योंकि ग्रिह सचिव इसका अध्यक्ष नहीं होता है अगला प्रशन है, समाचार की सुर्ख्यों में रहा elephant pass निमलिखित में से किस देश में इस्थित है तो elephant जो pass है, वो किस में इस्थित है एक मिनट दोस्तों, यहाँ पर यह थोड़ा सा, हाँ, ठीक है, ठीक है उसका एंसर से यह, अब यहाँ पर 295 प्रशन का जो एंसर हो जाएगा वो C हो जाएगा, elephant pass आपका स्रिलंका में स्थित है आगे देखते हैं, भारत के किस राज में सेर की पूँच की तरह का mokok, loin tilted mokok पाया जाता है तो यह हो जाएगा, Tamil Nadu में, केरल में और करनाटक में आंध प्रदेश में नहीं पाया था, इसलिए ए ओप्सनिया पर सही हो जाएगा जैसा कि हम लोगों ने आज कहा था, मैंने पहले ही कहा था कि आज मैं कम से कम 125 प्रशने कराऊंगा, तो हम लोग सेरी 325 पर जाके खत्म करेंगे किस टाइगा रिजर्व में प्रतिवर्स बेलादा, बेलादा, कुपे, मंदिर, उत्सव मनाया था नोरोवाइरस को आंतरसोध के प्रात्मिक कारणों में से एक माना जाता है नोरोवाइरस कम तापमान में जीवित रहने में भी सक्षा में तो ए ओफ्सन सही है कि पहला तो सही दूसरा गलत है अगला प्रशने 299 अंडमान निकुबार द्वीप समों के नवीन नामकरण के संदर में निमलिखेत में से कौन सा कथन सही है तो रॉस द्वीप जो है कि नेताजी सुवाशन बोस नाम ये बदले गए है अभी और नील द्वीप सहीद द्वीप हो जाएगा हैवलाग दीप सुराज दीप हो जाएगा तो कौन सा सही हो जाएगा सी ओफशन की तीनों ही स्टेटमेंट सही है यानि की तीनों के जो नामकरण है वो सही है और यहाँ पर 300 प्रशन नम्मर पे देखें तो निमलिखेत समाचारों में सुर्क्यों में रा और चराई देव, Moïdem's, Royal Burial Sight जो चराई देव साइटस है यह ओन पर स्थित उना तो यह असम अस्थित है अगला प्रशन है निमलिखेत में से कौन से देश दट्छरपूरव एशियाई देशों के संगठन आसियान के संस्थापक सदत से हैं तो आप यहां पर देख सकते हैं कि केवल और केवल आपको किसको eliminate करना था बस म्यामार को eliminate कर देते तो आपका answer निकल जाता आप म्यामार को eliminate कर दीजे, यहां भी eliminate कर दीजे, यहां भी तो C option आपका हो जाया, क्योंकि Indonesia, Malaysia, Philippines, Thailand यह सभी लोग जो एक इसके संस्थापक थे 302 नमबर प्रशन भारत के गरतंतर दिवस के समारों के अवसर पर राजपत या करता विपत पर आयोजित परेड में निमलिखित में से किस देश की सैने टुकुडी ने कभी भाग नहीं दिया आज तक तो वो है इस्राइल, इस्राइल की सैने टुकुडी ने भाग नहीं दिया है अगला प्रशन 303 समाचार के सुर्खियों में रही सालिम सालिग राम सिला के बारे में विचार किये सालिग राम सिलाएं अमोनाइट के जिवास में जो एक प्रकार का मुलास्क है जो 400 बिलिन से 65 मिलियन वर्स पूर्व का पाया जाता है और आहली ग्राम पत्थर नेपाल में गंड़की नदी की एक सहायक नदी काली गंड़की में और उनके किनारों पर पाय जाते हैं वही हिंदू पौराडिक कथाओं के अनुसार स्वयम को धोखा देने के लिए तुलसी ने भगवान विश्णू को स्राप देकर सिला बना दिया था जिसे सालिग राम कहा जाता है आयोध्या में निर्माडा धीन राम लला मंदिर में भगवान स्री राम और माता जानकी की मूर्तियों का नेमान इसी सालिग राम सिलाओं से किये जाने की संभावना है तो आप से यहाँ पर पूछा जा रहा है तो 303 का हो जाएगा D की 1, 2, 3, 4 सभी सही है इस पाई बैलून यहीं जासुसी गुबारा निम्लिखित में से किन दो देशों की भी तना तनी का कारण बन गया तो सहुतराज अमेरिका और चीन के बीच में यह एक विवाद बना हुआ है अगला प्रशन है SSLV-D2 EOS-07 मिसन के बारे में कौन सा कथन सत्य है SSLV-D2 EOS मिसन 10 फरवरी 2023 को सफलता पूरवक पूरा कर लिया गया SSLV-D2 प्रक्षे पास ने EOS-7 जानूस 1 तथा अजादी सेट 2 को अपनी अपनी निर्धारी कक्षाओं में सफलता पूरवक इस्थापित किया तो यह दोनों ही बाते सही हो जाएंगी अगला प्रशन है भारत का सबसे विसाल तैरता हुआ संगीत में 12 फ्लोटिंग म्यूजिकल फॉंटेन कहां पर प्रारंब किया गया है तो यह देखा जाएगा तो यह आपका जो सही उत्तर हो जाएगा ए हुसेन सागर हैदराबाद में स्थापित किया गया जो एकी फबारा है और 22 में विधी आयोग का कारेकाल किस अवधी तक बढ़ा दिया गया है तो 31 अगस 2024 तक बढ़ा दिया गया और 22 में विधी आयोग के अध्यक्ष को ने रितुराज अवस्थी जी जो करनाटक हाई कोट के चीफ जेस्टिस है 308 प्रशन नमर किस नियाले ने या अभिसारित किया कि परिवार बनाने का ब्यक्तिकत विकल्प एक मौलिक अधिकार होगा ये केरल हाई कोट ने ऐसा निर्ने दिया है GSMA Government Leader Award 2023 किस देश को परदान किया गया है तो ये भी परदान किया गया है भारत को किसको परदान किया गया है भारत को परदान किया गया है अगला प्रशन देखते हैं 310 भारत में पहला राज्य कौन साय जिसमें 100 प्रतिशत घरों में नल कनेक्शन प्रवाइड कर दिये गए है तो गोवा में है हाल ही में किस भारती संस्थान एक किरत्रिम हिर्द है तैरता तैयार करने में सफलता हासिल कि यानि की आर्टिफीसल हार्ट है इसने तैयार की तो IIT कानपुर ये UP के लिए अच्छा प्रश्न है अगला प्रश्न है 312 हाल ही में संयुक द्राष्ट संग जो संयुक द्राष्ट संग द्वारा निमलिखित में से किस देश का नाम बदलने के लिए सहमत हुआ है तो वो हो जाएगा आपका C. तुर्की का नाम बदल के तुर्कीय किया जाएगा किस मंत्राले ने भारती सांकेतिक भासा डिक्सनरी मुबाइल एप्लिकेशन C. आगे देखते हैं बार बार समाचार पत्रों में आने वाले स्विफ्ट प्रणाली क्या है यह किस से समझेति है तो यह वैस्विक मुद्रा अंत्राण प्रणाली से संबंदित है आगे देखते हैं हाली में आरेटा पत्ती जैविवित्त विरासत अस्तल किस राज्य का पहला जैविवित्त विरासत अस्तल बन गया है तो यह तमिलनाडू का बन गया है और जबकि भारत का यह कौन सा हो जाएगा पैतिस्वा हो जाएगा आगे देखते किस payment bank ने हाली में face आधारिद EKYC शुरू कर दिया है अब तो अब आप जोए कि अपने face को दिखा करी EKYC करवा सकते हैं अगला प्रशन है हाली में जारी हुई IQ AR World Air Quality Report अगला प्रशन हाली में UGC ने उच्चे सिक्षा संस्थान को किस दिवस को हर वर्स भारती भासा दिवस मनाने के लिए कहा है तो भारती भासा दिवस 11 दिसंबर को मनाया जाएगा नॉबर 2022 को भारत के पहले सिकार विरोधी कुत्ते का निधन हो गया और उसका नाम क्या था तो जोर्बा उसका नाम था अगला प्रशन 320 नमबर पे फसाई द्वारा उत्तर प्रदेश के किस रेलवे स्टेशन को 5 स्टार रेटिंग और 8 राइट परमानन भी दिया गया है तो यह हो जाएगा आपका वारानसी रेलवे स्टेशन अगला प्रदान मंतरी द्वारा हाल ही में उत्तर प्रदेश के किस जिले में सांसद खेल महाकुम 2022-2023 का आयुजन किया गया तो बस्ती में आयुजन किया गया है और आगे देखें अगर हम तो यहाँ पर हम देखते हैं कि 16 नॉवंबर 2022 को Moon Rocket Artemis 1 निम्ण में से किस देश द्वारा लॉंच किया जा रहा है तो यह अमेरिका के नासा के द्वारा लॉंच किया जा रहा है आगे 26 जनवरी 2023 को नई दिल्ली में विस्व के पहले कोविड रोधी नासिका टीका इनको वैक को लॉंच किया गया इसे किस भारती कंपनी ने बनाया तो यह भारत बायोटेक के द्वारा बनाया गया जो कि हैदरावाद इस्थित है अगला प्रशन 334 हाल ही में भारती ओलंप 324 है प्रशन भारती ओलंपिक संग के एथलीट आयोग के अध्यक्ष की रूप में किसको चुना गया है मीरा बाई चानू, मैरी कॉम, मनप्री सिंग या मिताली राज तो मैरी कॉम इसका सही उत्तर हो जाएगा और आगे देख लेते हैं कोशन नंबर हम लोग देखते हैं 325 नंबर प्रशन को देखते हैं तो चलिए शुरू करते हैं हाल ही में दच्षड अफ्रिका में आयोजित अंडर 19 महिला T20 वर्ल्ड कप 2023 की विजेता टीम का क्या नाम है तो हमारे भारत ने जीता हो किसको हराया इंगलाइन को हराया ग्लोबल हंगर इंडेक्स 2022 में भारत की रैंकिंग कितनी तो 107 है हाल ही में भारती राजटी कॉंगरेस के नए अध्यक्ष के रूप में किसको चुना गया राहूल गांधी के हटने को बाद तो मल्लिका अर्जुन खड़गे को चुना गया है अगला प्रशन 328 किस राज्य द्वारा प्रसुन जोसी को सांस्किर्टिक विरासत को प्रोसाहित करने तो ब्रेंड अम्बेजडर बनाया गया है तो प्रसुन जोसी को उत्तरा खड़ने अपना उत्तर प्रदेश का जो पहला फिल्म स्टूडियो लखनव में कुरसी देवा रोड इस्तिद एंडरावली में बनाया जाएगा। राष्टी सिक्षानीती से प्रेरित पीयम स्री योजना के तहट पूरे भारत में कितने स्कूलों का विकास एक आदर्स स्कूल या नमुना स्कूल की रूप में किया जाएगा तो 14,500 स्कूल होंगे जो की ए ओफ्सन करेक्ट हो जाएगा। 24 से 26 जनवरी 2023 तक बायो एसिया के 20 संस्कूल का आयोजन हैदराबाद में किया गया इसकी थीम क्या थी। तो इसकी थीम थी एडवांसिंग फोर वन सेपिंग दा नेक्स जनेरेशन ऑफ हुमिनाइजड हेल्थ केर इसकी थीम थी। अगला प्रशन 333 किस देश ने फाइनल में दच्छड अफरिका को हराकर ICC मैला T20 विसुकब 2023 का खिताब अपने नाम कर लिया तो यह औस्टेलिया हो जाएगा। किस ने जीता ICC T20 तो यह औस्टेलिया। FATF यानि कि Financial Action Task Force किस देश की सदस्ता रद्य करने की घोशना की है तो रूस की रद्य करने की घोशना कर दी गई है। 335 प्रशनों का आपका विसुकब खाद्य पुरसकार 2022 किसे दिया गया है भाई। विसुकब खाद्य पुरसकार 2022 डॉक्टर सिंथिया रोसंज वेक को दिया गया। किसको रोसिंज वेक को दिया गया, डॉक्टर सिंथिया को, और अगला और यह आखरी प्रश्ण होगा आज की क्लास का, साहित के छेतर का, वर्ड 2022 का नोबल पुरसकार, फ्रांसेसी लेखे का किसे प्रदान किया गया, तो एनी एरनॉक्स को दिया गया, किसको एनी एनॉक्स को, तो यह तो आज की क्लास में हम लोगों ने कर लिए 136 कोशन टोटल, यह नि कि 201 से शुरू करके 336 पे खतम किया, और कल की क्लास से हमारा कोशन नमबर 337 सुरू होगा, तो अगर आप इसी तरीके से अपडेट देखना चाते हैं, इन क्लासस को देखना चाते हैं, तो प्लीज वीडियो को अधिक सधिक लोगों के साथ सेर कीजिए दोस्तों, और अपने दोस्तों के साथ भी इस चीज़ को सेर कीजिए, और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में अगले कोश्चन से 337 चैनल पर पहली बारा है तो प्ली चान को सब्सक्राइब जरू कर लीजेगा तो ठैंक्स फॉर वाचिंग दोस्तों